नमस्कार, इस वक्त हम jharkhand vidhansabha में खड़े हैं। इक्यासी सदस्यों वाले इस विधानसभा में एक मनोनीत एक्स्ट्रा रख लीजिए। आज लगभग 79 विधायकों की आने का अनुमान है। हर पार्टी ने व्हिप जारी कर दिया है, चाहे वो कांग्रेस हो, बीजेपी हो या जेएमएम हो, सभी ने ये जारी किया है व्हिप कि सारे विधायकों को पहुंचना होगा। फिलहाल 26 विधायक है बाबूलाल मरांडी के साथ बीजेपी के पास, लेकिन एक विधायक सिंदरी के विधायक वो पिछले कई महीनों से हैदराबाद में इलाजरत हैं, लिहाजा वो नहीं आ पाएंगे। अभी चमरा लिंडा ने हालांकि अपने पार्टी के अध्यक्ष से मिलकर स्थिति स्पष्ट कर दी है, उन पे ए, उनकी आने की संभावना है। इसके अलावा गांडे सीट जो खाली है वहाँ से कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा। माना जा रहा है कि बाकी तमाम विधायक आएंगे और आज चंपई सोरेन इसी सदन में अपना बहुमत साबित करेंगे। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी आज यहां पहुंचेंगे और ये माना जा रहा है कि सरकार के पास पर्याप्त बहुमत है, लिहाजा बहुमत साबित करने में वक्त नहीं लगेगा या कोई अड़चने नहीं आएंगी। लेकिन फिर भी जब संसदीय कार्य मंत्री सदन को अवगत कराएंगे कि सरकार को क्यों बहुमत साबित करना पड़ रहा है, बारहवें मुख्यमंत्री के तौर पर सदन में पहली बार चंपई सोरेन आएंगे, तो जब वो स्थिति स्पष्ट करेंगे तो ये माना जा रहा है कि स्पीकर चर्चा भी कराएंगे। ऐसे भी जेएमएम और कांग्रेस चाह रही है कि चर्चा हो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त हेमंत सोरेन को सदन के अंदर रहने का मिले और आगे का डिस्कशन उनसे किया जा सके। लिहाजा मंत्रिमंडल का विस्तार कैसे हो, कौन-कौन से सदस्य हों, किनको क्या पोर्टफोलियो मिले, विभाग मिले, तो ये अब सदन की कार्रवाई बस थोड़ी ही देर में शुरू होने वाली है। हर तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई है। माना जा रहा है कि परसों यानी सात आठ तारीख को मंत्रिमंडल का भी विस्तार हो जाएगा और तेईस तारीख, तेईस फरवरी से उनतीस फरवरी तक jharkhand vidhansabha का जो बजट सत्र है उसको आयु बुलाया जाएगा कैबिनेट की बैठक के बाद। लेकिन एक स्ट्रेटजी ये भी है कि फ़िलहाल सारे मंत्रियों को शपथ ना दिलाया जाए, दो या तीन पद खाली रखा जाए जब तक बजट सत्र पूरा नहीं हो जाता। आगे आगे कैसे राजनीति करवट लेती है, झारखंड में क्या कुछ होता है, किनको मंत्री पद मिलता है, किनका मंत्री पद चला जाएगा, वो भी हम आपको दिखाएंगे। सदन की एक एक कार्रवाई पे आपको सबसे पहले और सबसे सटीक खबर फॉलो अप पे ही मिलेगी, लिहाजा आप हमारे साथ बने रहिए। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.